बोलो सच्चे दरबार की जय, बोल सियापति रामचंद्र की जय। आरत जननी जान सबो भरत सनेह सुजान, रामा भरत सनेह सुजान, कहो बनावन पाल की सजन सुखासन जान। सियापति रामचंद्र वद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. स्नेह के सुजान प्रेम के तत्व को जानने वाले भरत जी ने सब माताओं को दुखी जानकर उनके लिए पालकियां तैयार करने तथा सुखासन यानी सुखपाल सजाने के लिए कहा। चक्का चाके जे में पूरा नर नारी, चहत प्रात और आरत वारी। जागत सवने सेवयऊँ वे आना, भरत बुलाए सचिव सुजाना। नगर के नर नारी चकवे चकवी की भांति हृदय में अत्यंत आर्त होकर प्रातःकाल का होना चाहते हैं। सारी रात जागते जागते सवेरा हो गया। सब भरत जी ने चतुर मंत्रियों को बुलवाया। तो कहे ले हो सबो तिलक समाजू, बनत देव मुनि राम राजू। बेगे चला हो सोने सचिव जो हारे, तुरत तुरगरथ नाग समारे। और कहा तिलक का सब सामान ले चलो, वन में ही मुनि वशिष्ठ जी श्री रामचंद्र जी को राज्य देंगे, जल्दी चलो। यह सुनकर मंत्रियों ने वंदना की और तुरंत घोड़े, रथ और हाथी सजवा दिए। अरुंधति अरु आगे ने समाऊ, रथ चढ़ चले प्रथम मुनि राऊ। बेप्रबंध चढ़े वाहन नाना, चले सकल तप तेज निदाना। सबसे पहले मुनिराज वशिष्ठ जी अरुंधति और अग्निहोत्र की सब सामग्री सहित रथ पर सवार होकर चले। फिर ब्राह्मणों के समूह जो सबके सब तपस्या और तेज के भंडार थे, अनेकों सवारियों पर चढ़कर चले। नगर लोक सब सजे सजे जाना, चित्रकूट कह की न पयाना।
शिवे का सो भगन जाने बखानी, चढ़ चढ़ चलत भई सब रानी। नगर के सब लोग रथों को सजा सजा कर चित्रकूट को चल पड़े, जिनका वर्णन नहीं हो सकता। ऐसी सुंदर पालकियों पर चढ़ चढ़ कर सब रानियां चली। तो सौंप नगर सुच सेवक ने सादर सकल चलाए, राम सादर सकल चलाए। तो मेरे राम श्री चरण तब चले भरत दो भाई। सियापति रामचंद्र बद जय, शरणम शंकर हरि ओम जय जय सिया राम। विश्वास पात्र सेवकों को नगर सौंप कर और सबको आदर पूर्वक रवाना करके तब सीता राम जी के चरणों को स्मरण करके भरत शत्रुघ्न दोनों भाई चले। तो राम दरस सब नर नारी, जनु कर करने चले तके वारी। वनसिय राम समुझे मन माही, सानुज भरत पाया दे जाई। श्री रामचंद्र जी के दस के दर्शन के वश में हुए दर्शन की अनन्य लालसा से सब नर नारी ऐसे चले मानो प्यासे हाथी हथनी जल को तककर बड़ी तेजी से बावले से हुए जा रहे हो। श्री सीताराम जी सब सुखों को छोड़कर वन में हैं, मन में ऐसा विचार करके छोटे भाई शत्रुघ्न जी सहित भरत जी पैदल ही चले जा रहे हैं। देखे सने हो लोग अनुरागे, उतर चले हय गय रथ त्यागे। जाए समीप राखे निज डोल, राम मातु मृदुवानी बोली। उनका स्नेह देखकर लोग प्रेम में मगन हो गए और सब घोड़े हाथी रथों को छोड़कर उनसे उतरकर पैदल चलने लगे। तब श्री रामचंद्र जी की माता कौशल्या जी भरत के पास जाकर और अपनी पालकी उनके समीप खड़ी करके कोमल वाणी से बोली, तात चढ़ाओ रथ वाले मही तारी, होए प्रिय परिवार सुखारी। तुम्हारे चलता चले सबको, सकल शोक कृष्ण ही मगजो।
हे बेटा, माता बलैया लेती है, तुम रथ पर चढ़ जाओ, नहीं तो सारा प्यारा परिवार दुखी हो जाएगा। तुम्हारे पैदल चलने से सभी लोग पैदल चलेंगे। शोक के मारे सब दुबले हो रहे हैं, पैदल रास्ते के पैदल चलने के योग्य नहीं है। तो सिरा धारे वाचन चरण से रोनाई, रथ चढ़ चलत भये दो भाई। तमसा प्रथम दिवस करे वासु, दूसर गोमती तीर निवासु। माता जी की आज्ञा को सिर चढ़ाकर और उनके चरणों में सिर नवाकर दोनों भाई रथ पर चढ़कर चलने लगे। पहले दिन तमसा पर वास करके दूसरा मुकाम गोमती के तीर पर किया। तो पय आहार फल धन एक निस भोजन एक लोग, करत राम हित नेक व्रत पर हरे भूषण जोग। सियापति रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. कोई दूध ही पीते, कोई फलाहार करते, कुछ लोग रात को एक ही बार भोजन करते हैं। भूषण और भोग विलास को छोड़कर सब लोग श्री रामचंद्र जी के लिए नियम और व्रत करते हैं। सही तीर बसे चले विहाने, श्रृंगवेरपुर सब निहराने। समाचार सब सुने निसाला, हृदय विचार कर रहे सभी सारा। रात भर सई नदी के तीर पर निवास करके सवेरे वहां से चल दिए और सब श्रृंगवेरपुर के समीप जा पहुंचे। निषाद राज ने यह समाचार सुने तो बहुत दुखी होकर हृदय में विचार करने लगा। तो कारण कावन भरत वन जाई, है कछु कपट भाव मन माई। जौ पैजियन होत कोटिलाई, तौ कतलीन संग कटकाई।
क्या कारण है जो भरत वन को जा रहे हैं? मन में कुछ कपट भाव अवश्य है। यदि मन में कुटिलता न होती तो साथ में सेना क्यों ले चले हैं? तो जान जानो जय राम हिमारी, करऊं अकंटक राज सुगारी। भरत न राजनीति और आनी, तब कलंको अब जीवन आनी। समझते हैं छोटे भाई लक्ष्मण से श्री राम को मारकर सुख से निष्कंटक राज्य करूंगा। भरत ने हृदय में राजनीति को स्थान नहीं दिया, राजनीति का विचार नहीं किया। तब पहले तो कलंक ही लगा था, अब तो जीवन से ही हाथ धोना पड़ेगा। तो सकल सुरासुर जो रहे जुआरा, राम ही समरन जीतन आरा। का आचर जो भरत अस करई, नहीं विष बेले अमेय फल फरही। संपूर्ण देवता और दैत्य वीर जुट जाएं तो भी श्री रामचंद्र को रण में जीतने वाला कोई नहीं है। भरत जो ऐसा कर रहे हैं इसमें आश्चर्य क्या है? विष की बेलें अमृत फल कभी नहीं फलती। तो असविचार गुण ज्ञात सब सगेउ सजग सब हो, हतवा बोरो तरन कीजिए घाटा रो। सियापति रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. ऐसा विचार कर निषाद राज ने अपनी जाति वालों से कहा कि सब लोग सावधान हो जाओ, नावों को हाथ में कब्जे में कर लो और फिर उन्हें डुबा दो तथा सब घाटों को रोक दो। तो हो संजोय रोकऊं घाटा, ठाटऊं सकल मरई के ठाटा। सनमुख लोह भरत सन लेऊं, जियतन सुर सरे तरन देऊं। सुसज्जित होकर घाटों को रोक लो और सब लोग मरने के साथ साजा साथ सजा लो, अर्थात भरत से युद्ध में लड़कर मरने के लिए तैयार हो जाओ। मैं भरत जी से सामने मैदान में लोहा लूंगा, मुठभेड़ करूंगा और जीते जी उन्हें गंगा पार नहीं होने दूंगा।
तो समर मरनु पुनि सुर सर तीरा, राम काज छन भंगु शरीरा। भरत वाय नृप में जन नीचू, बड़े भाग असे पाई अमीचू। युद्ध में मरण, फिर गंगा जी का तट, श्री राम जी का काम और क्षणभंगुर शरीर, जो चाहे जब ना हो जाए। भरत श्री राम जी के भाई और राजा उनके हाथ से मरना और मैं नीच सेवक, बड़े भाग्य से ऐसी मृत्यु मिलती है। तो स्वामी काज करी हूँ रन रारी, जस धबोले उनु भुवन दस चारी। तजाऊ प्राण रघुनाथ ने होरे, दू हाथ मूद मोदक मोरे। मैं स्वामी के काम के लिए रण में लड़ाई करूंगा और चौदह लोगों को अपने यश से उज्जवल कर दूंगा। श्री रघुनाथ जी के निमित्त प्राण त्याग दूंगा। मेरे तो दोनों ही हाथों में आनंद के लड्डू हैं, अर्थात जीत गया तो राम सेवक का यश प्राप्त करूंगा, मारा गया तो श्री राम जी की नित्य सेवा प्राप्त करूंगा। साधु समाज न जाकर लेखा, राम भरत महु जा सुन रेखा। जाए जियत जग सो मह वारू, जननी जौवन बिटप कुटारू। साधुओं के समाज में जिसकी गिनती नहीं और श्री राम जी के भक्तों में जिसका स्थान नहीं, वह जगत में पृथ्वी का भार होकर व्यतीत ही व्यर्थ ही जीता है और माता के यौवन रूपी वृक्ष के काटने के लिए कुल्हाड़ा मात्र है। तो विगत विषाद निषाद पते, सब बढ़ाए उछाव रामा, सब बढ़ाए उछाव। सो मेरे राम मागे तुरत, तरक सदन सुसनाव। सियापति रामचंद्र पद जय, शरणम शंकर हरिओम जय जय Siyaram. इस प्रकार श्री राम जी के प्राण समर्पण का निश्चय करके निषाद राज विषाद से रहित हो गया और उसका उत्साह बढ़कर तथा श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके उसने तुरंत ही तरकस धनुष और कवच मांगा। तो वेगहूं भाई सजग संजोऊ, सुने रजाए कदराय न को। भले नाथ सब कहीं सहरसा, एक एक बड़ा वह करसा। उसने कहा, हे भाइयों, जल्दी करो और सब सामान सजाओ। मेरी आज्ञा सुनकर कोई मन में कायरता न लावे। सब हर्ष के साथ बोल उठे, हे नाथ, बहुत अच्छा, और आप में एक दूसरे का जोश बढ़ाने लगे। तो चले निषाद जोहारे जोहारी, सूर सकल रन रोचई।
सुमेरे राम पद पंकज पनाई, माथी बांधे चढ़ाए न कंदन। निषाद राज को जोहार कर करके सब निषाद चले। सभी बड़े सूरवीर हैं और संग्राम में लड़ना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों की जूतियों का स्मरण करके उन्होंने भांतियां छोटे छोटे तरगस बांधकर धनुइयों छोटे छोटे धनुष पर प्रत्यंता चढ़ाई। तो अंगारी पहरे कूड़े से रे धराई, फरसा बांस से लसम कराई। एक कुशल अते ओड़न काड़े, कूदहि गगन मनहु छित छाड़े। कवच पहनकर सिर पर लोहे का टोप रखते हैं और फर से भाले तथा बर्छों को सीधा कर रहे हैं, सुधार रहे हैं। कोई तलवार के बाद रोकने में अत्यंत ही कुशल है। वे ऐसे उमंग में भरे हैं मानो धरती छोड़कर आकाश में कूद रहे हो। तो मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। अतः चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं और कमेंट बॉक्स में जय Siyaram लिखें। बोलो जय Siyaram.